हेलो फ्रेंड्स, आप सबका स्वागत है आपके अपने YouTube channel GSR study में। दोस्तों, जैसा कि आपको पता है कि भारतीय राज्य व्यवस्था से संबंधित जो महत्वपूर्ण क्वेश्चंस हैं उनकी हम लोग एक सीरीज चला रहे हैं। इसी क्रम में आज भारतीय राज्य व्यवस्था का पार्ट फाइव लेकर हम लोग आए हैं, जिसमें संविधान के कुछ और महत्वपूर्ण क्वेश्चंस पर हम लोग चर्चा करेंगे। दोस्तों, वीडियो को अंत तक देखिएगा, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट होगा आपके लिए। और अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो फ्रेंड्स, तो हमारे चैनल GS सार Study को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए चलते हैं अपने क्वेश्चंस की तरफ। पहला क्वेश्चन कह रहा है, राज्य पुनर्गठन आयोग, राज्य पुनर्गठन अधिनियम कब पारित किया गया? तो दोस्तों, राज्य पुनर्गठन अधिनियम पारित किया गया था 1956 में। ऑप्शन नंबर टू इसका राइट आंसर है। जुलाई 1956 में राज्यों को भाषा के आधार पर डिवाइड करने के लिए राज्य पुनर्गठन अधिनियम को पारित किया गया था। दोस्तों, इस अधिनियम के अंतर्गत भारत में टोटल चौदह राज्य बनाए गए थे दोस्तों, चौदह राज्य और छह यूटी बनाए गए थे दोस्तों, यानी केंद्र शासित प्रदेश बनाए गए थे दोस्तों। ठीक है, चौदह राज्य और छह केंद्र शासित प्रदेशों का गठन किया गया था राज्य पुनर्गठन अधिनियम उन्नीस सौ छप्पन के द्वारा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, गुजरात किस राज्य से अलग होकर एक अलग राज्य बना था? तो दोस्तों, गुजरात को अलग अलग राज्य बनाया गया था, तो इसके लिए किस राज्य का विभाजन किया गया था? मुंबई का। ऑप्शन नंबर तीन इसका राइट आंसर है। मुंबई का विभाजन किया गया एक मई, दोस्तों डेट भी आपको याद रखनी है, एक मई 1960 में। एक मई 1960 को मुंबई का विभाजन किया गया और दो राज्यों का गठन किया गया, जिसमें से एक था गुजरात और दूसरा था महाराष्ट्र। यानी मुंबई राज्य का बंटवारा करके महाराष्ट्र और गुजरात दो अलग राज्य बनाए गए एक मई 1960 को दोस्तों। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं, नागालैंड को अलग राज्य का दर्जा कब मिला था? तो नागालैंड को अलग राज्य का दर्जा दिया गया था उन्नीस में दोस्तों। इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर तीन, उन्नीस सौ तिरसठ। दोस्तों, एक दिसंबर एक दिसंबर उन्नीस सौ तिरसठ में नागालैंड को अलग राज्य का दर्जा दिया गया था। और किस कारण से दिया गया दोस्तों ऐसा? क्योंकि नागा आंदोलन जो चलाया जा रहा था असम में, इसी वजह से असम को विभाजित करके नागालैंड एक अलग राज्य बना दिया गया। अगला क्वेश्चन देखते हैं, हरियाणा अलग राज्य किस राज्य को विभाजित करके बनाया गया? तो दोस्तों, हरियाणा को एक अलग राज्य बनाया गया जो कि हिंदी भाषी लोगों का राज्य था दोस्तों, और इसको अलग किया गया था पंजाब से। दोस्तों, एक नवंबर उन्नीस सौ छाछठ, डेट बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों, इसकी डेट ही अधिकतर पूछी जाती है। एक नवंबर उन्नीस सौ छाछठ को पंजाब जो है उसको डिवाइड किया गया दोस्त दो भागों में। इसमें से एक भाग बनाया गया पंजाब, जिसमें पंजाबी भाषी जो थे वो रहते थे, रहेंगे, और एक भाग बनाया गया हरियाणा, जिसमें हिंदी भाषी लोगों को रखा गया दोस्तों। तो इस तरीके से एक नवंबर उन्नीस में हरियाणा जो है वो पंजाब राज्य से अलग होकर एक अलग राज्य बना। अगला क्वेश्चन देखते हैं, हिमाचल प्रदेश को पूर्ण राज्य का दर्जा कब दिया गया? तो दोस्तों हिमाचल प्रदेश को पूर्ण राज्य का दर्जा दिया गया था 1971 में। इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर एक, 1971। दोस्तों 25 जनवरी 25 जनवरी को जो 25 जनवरी 1971 को हिमाचल प्रदेश को पूर्ण राज्य का दर्जा प्रदान किया गया। अगला क्वेश्चन देखते हैं, 21 जनवरी 1972, दोस्तों डेट अच्छे से याद कर लीजिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। 21 जनवरी 1972 को किसको पूर्ण राज्य का दर्जा दिया गया? तो दोस्तों 21 जनवरी 1972 को मणिपुर, त्रिपुरा और मेघालय, इन तीनों राज्यों को जो ये पूर्ण राज्य का दर्जा दिया गया दोस्तों, ठीक है। त्रिपुरा, मणिपुर और मेघालय, ये तीनों नाम आपको याद रखने हैं। 21 जनवरी 1972 को इन तीनों को पूर्ण राज्य का दर्जा प्रदान किया गया था। अगला इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर चार, उपरोक्त सभी। अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, एग्जाम कई एग्जाम्स में पूछा गया है कि सिक्किम को पूर्ण राज्य का दर्जा कब दिया गया। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। सिक्किम को पूर्ण राज्य का दर्जा दिया गया था 1975 में। इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर तीन, 1975। 26 अप्रैल, 26 अप्रैल को ये दिया गया दोस्तों। 26 अप्रैल 1975 को सिक्किम को पूर्ण राज्य का दर्जा दिया गया था और इसको भारत का, भारत संघ का 22वां राज्य घोषित किया गया था। अगला क्वेश्चन देखते हैं, सन 2000 में यानी वर्ष 2000 में कौन कौन से नए राज्य बने थे दोस्तों? इस क्वेश्चन में पूछा जा रहा है। तो सन 2000 में छत्तीसगढ़, उत्तराखंड और झारखंड, ये तीनों राज्यों का गठन किया गया था सन 2000 में। इसका सही आंसर है इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर चार, उपरोक्त सभी। दोस्तों इसके बारे में कुछ और फैक्ट्स हैं। छत्तीसगढ़ जो था वो भारत का 26वां राज्य घोषित किया गया था। छत्तीसगढ़ भारत का 26वां राज्य है और इसका गठन 1 नवंबर को किया गया था दोस्तों, 1 नवंबर को। इसके बाद उत्तराखंड जो है वो 27वां राज्य बना भारत का और इसका गठन 9 नवंबर को किया गया है दोस्तों, ठीक है, 9 नवंबर 2000। झारखंड जो था वो 28वां राज्य था दोस्तों भारत का और इसका गठन 15 नवंबर को किया गया था दोस्तों, ठीक है।
तो ये आपको मालूम होना चाहिए। ये क्रम आपको याद रखने हैं कि जो लास्ट में राज्य बने हैं, चाहे वो बाईसवां राज्य से लेके सिक्किम हो या छत्तीसवां, छब्बीसवां जो है छत्तीसगढ़, सत्ताईसवां उत्तराखंड और अट्ठाईसवां झारखंड। कभी कभी क्वेश्चन घुमाने के लिए ये क्रम भी पूछ देते हैं कि झारखंड अट्ठाईसवें नंबर का राज्य कौन सा बना, तो आपका आंसर होगा झारखंड। अगला क्वेश्चन देखते हैं, तेलंगाना किस राज्य को विभाजित करके बनाया गया था? तो दोस्तों तेलंगाना जो राज्य बनाया गया था वो उनतीसवें नंबर का राज्य था। तेलंगाना कितने नंबर का राज्य बनाया गया था? उनतीसवें नंबर का राज्य था तेलंगाना, और इसको आंध्र प्रदेश को विभाजित करके बनाया गया था। आंध्र प्रदेश जो राज्य था उसके दो टुकड़े कर दिए गए थे, जिसमें से एक का नाम तो वही रहा आंध्र प्रदेश और दूसरे का नया नाम तेलंगाना रखा गया था। और ये तेलंगाना का जो गठन हुआ, तेलंगाना जो नया राज्य बना, ये बना कब था दोस्तों? दो जून, दो जून 2014 में दोस्तों, ठीक है। उस समय 2014 में तेलंगाना उनतीसवां राज्य बनाया गया था। अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, ये क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये, क्योंकि ये करंट पॉइंट ऑफ व्यू से भी आएगा और <clears throat> ये संविधान में भी आपके आएगा, ठीक है। दो जगह से ये क्वेश्चन बन सकता है। तो इसमें देखते हैं क्वेश्चन क्या कह रहा है, जम्मू कश्मीर तथा लद्दाख को केंद्र शासित प्रदेश कब से बनाया गया? तो दोस्तों जम्मू कश्मीर पुनर्गठन अधिनियम लाया गया 2019 में। ये आपको पता होना चाहिए कि जम्मू कश्मीर पुनर्गठन अधिनियम 2019 जो था वो हमारे देश के तत्कालीन गृह मंत्री, जो प्रेजेंट टाइम पर भी भारत के गृह मंत्री हैं, ठीक है, अमित शाह जी, उन्होंने 5 अगस्त 2019 में इसको राज्यसभा में पेश किया और ये अगले दिन जो है लोकसभा से भी पारित कर दिया गया इसको। और जम्मू कश्मीर जो कि एक राज्य था जिसमें लद्दाख समायोजित था, उसको जम्मू कश्मीर और लद्दाख दो टुकड़ों में बांटकर उन दोनों को केंद्र शासित प्रदेश घोषित कर दिया गया दोस्तों, ठीक है। तो 5 अगस्त 2019 को जम्मू कश्मीर पुनर्गठन अधिनियम 2019 जो था उसको पेश किया गया उच्च सदन में और जम्मू कश्मीर तथा लद्दाख को केंद्र शासित प्रदेश बना दिया गया 31 अक्टूबर 2019 से दोस्तों। ये जो जम्मू कश्मीर और लद्दाख को केंद्र शासित प्रदेश का दर्जा दिया गया था ये लागू हुआ है 31 अक्टूबर 2019 से। इसका राइट सही आंसर है ऑप्शन नंबर तीन, इकतीस अक्टूबर 2019। अगला क्वेश्चन देखते हैं, भारत में वर्तमान में कितने राज्य हैं? दोस्तों ये क्वेश्चन बहुत घुमाने वाला है, बहुत से बच्चे से क्वेश्चन का आंसर गलत लगा के आएंगे। जो पुराने जिन्होंने याद कर रखा होगा वो उनतीस राज्य टिक करके आएंगे, जबकि जम्मू कश्मीर को जब यूटी बनाया गया, यानी जम्मू कश्मीर को जब राज्य का दर्जा ले, वापस लेकर एक केंद्र शासित प्रदेश में तब्दील किया गया जम्मू कश्मीर और लद्दाख के रूप में, उस दिन के बाद से जो है भारत में टोटल जो है राज्य बन गए हैं 28, यानी 28 राज्य हैं इस समय प्रेजेंट टाइम पर। और नौ केंद्र शासित प्रदेश हैं। भारत में वर्तमान समय में 28 राज्य हैं और 9 यूटी हैं, यानी केंद्र शासित प्रदेश। ये आपको याद रखना है। इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर टू, अट्ठाईस राज्य हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं। संविधान में नागरिकता के लिए प्रावधान किस अनुच्छेद में किए गए हैं? तो दोस्तों, जो भारतीय संविधान है उसमें जो नागरिकता से संबंधित कानून है या प्रावधान जो किए गए हैं वो अनुच्छेद पाँच से अनुच्छेद ग्यारह के बीच किए गए हैं दोस्तों। ऑप्शन नंबर एक इसका राइट आंसर है। भाग दो जो है, संविधान का भाग दो में अनुच्छेद पाँच से ग्यारह के जो हैं, जो अनुच्छेद हैं वो नागरिकता के लिए उनमें प्रावधान किया गया है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। संघ एवं उसके राज्य क्षेत्र के बारे में संविधान के किस भाग में वर्णित है? तो दोस्तों, जो भारत का संघ है और उसके राज्य क्षेत्र हैं, इसके बारे में संविधान के भाग एक में वर्णित है। ऑप्शन नंबर एक इसका राइट आंसर है। तो भाग एक में संघ और उसके राज्य क्षेत्र के बारे में वर्णन किया गया है और इसमें आर्टिकल कौन कौन से होते हैं दोस्तों? अनुच्छेद एक से लेके चार तक। अनुच्छेद एक से लेके चार तक अनुच्छेद है इसमें भाग एक में, जिसमें संघ और उसके राज्य क्षेत्रों के बारे में बताया गया है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, मौलिक अधिकारों का वर्णन किस भाग में है? तो दोस्तों, मौलिक अधिकारों का वर्णन है भाग तीन में। ऑप्शन नंबर तीन इसका राइट आंसर है। दोस्तों, पिछले वीडियो में हम लोगों ने डिस्कस किया था कि भारत का मैग्ना कार्टा किसे कहा जाता है, तो संविधान के भाग तीन को कहते हैं, क्योंकि इसमें मौलिक अधिकारों का वर्णन है दोस्तों, ठीक है। तो मौलिक अधिकारों का वर्णन संविधान के भाग तीन में है और इस भाग में यानी भाग तीन में कौन कौन से अनुच्छेद हैं दोस्तों? अनुच्छेद आर्टिकल आर्टिकल बारह से लेके पैंतीस तक जो है वो इसमें दिए गए हैं दोस्तों, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। संविधान के भाग चार में किसका उल्लेख किया गया है? दोस्तों, ये क्वेश्चन भी बहुत इंपॉर्टेंट है। संविधान के भाग चार में उल्लेख किया गया है राज्य के नीति निर्देशक तत्वों का। ऑप्शन नंबर तीन इसका राइट आंसर है। नीति निर्देशक तत्व या सिद्धांत, इनका वर्णन किया गया है संविधान के भाग चार में, और ये आते हैं अनुच्छेद छत्तीस से लेके इक्यावन के बीच में। अनुच्छेद छत्तीस से लेके इक्यावन के बीच जो है ये भाग चार में दिए गए हैं और इसी के अंतर्गत नीति निर्देशक तत्वों को समझाया गया है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। संविधान के किस अनुच्छेद में मूल कर्तव्य रखे गए हैं? दोस्तों, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है मूल कर्तव्यों से संबंधित। तो अनुच्छेद इक्यावन का जो है वो इसका सही आंसर है, ऑप्शन नंबर टू। एक नया अनुच्छेद बनाया गया एक नए भाग के अंतर्गत। जैसे कि हम लोगों को पता है कि संविधान में जो मूल कर्तव्य रखे गए हैं वो एक नए भाग में बना के रखे गए हैं, भाग चार का। दोस्तों एक नया भाग बनाया गया, मूल कर्तव्य जो जोड़े गए, मूल कर्तव्यों को जोड़ा गया था बयालीसवें संविधान संशोधन 1976 के द्वारा दोस्तों, ठीक है। ये जब संविधान अपना बना उस टाइम पर मूल कर्तव्य नहीं थे संविधान में, ये बाद में ऐड किए गए हैं बयालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम 1976 के द्वारा। और जब इनको ऐड किया गया तो संविधान में एक नया भाग चार का बनाया गया दोस्तों, ठीक है। और इसके अंतर्गत अनुच्छेद इक्यावन का, अनुच्छेद इक्यावन का के अंतर्गत मूल कर्तव्यों को रखा गया था। और जब मूल कर्तव्य जोड़े गए थे 1976 में दोस्तों, उस समय इनकी संख्या 10 थी, ठीक है। अच्छा, ये लिए कहाँ से गए हैं मूल कर्तव्य? पिछले वीडियो में हम लोगों ने बात की थी, रूस से लिए गए हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, राजभाषा संबंधी प्रावधान संविधान के किस भाग में किए गए हैं? तो राजभाषा संबंधी प्रावधान किए गए हैं भाग सत्रह में। ऑप्शन नंबर एक इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। भाग सत्रह में जो राजभाषा संबंधी प्रावधान किए गए हैं उसके अंतर्गत कितने आर्टिकल हैं दोस्तों? अनुच्छेद अनुच्छेद तीन सौ तैतालीस, थ्री फोर्टी थ्री से लेके तीन सौ इक्यावन, ठीक है। अनुच्छेद 343 से लेके अनुच्छेद तीन सौ इक्यावन तक के जो अनुच्छेद हैं वो राजभाषा संबंधी प्रावधान है उनमें, और वो संविधान के भाग सत्रह के अंतर्गत आते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, आपात उपबंधों का वर्णन किस अनुच्छेद में है? तो दोस्तों जो आपात उपबंध किए गए हैं संविधान में, आपात किसी भी आपात स्थिति से निपटने के लिए उनका जो वर्णन किया गया है वो आर्टिकल तीन सौ बावन से लेके 360 के बीच किया गया है दोस्तों। तो इसका, इस क्वेश्चन का राइट आंसर कौन सा होगा? ऑप्शन नंबर चार, अनुच्छेद तीन सौ बावन से अनुच्छेद 360 जो है इसके बीच में आपात उपबंधों का वर्णन है दोस्तों। और ये संविधान के किस भाग में बताया गया है? तो संविधान के भाग 18 में इसका उल्लेख किया गया है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, संविधान संशोधन की प्रक्रिया किस अनुच्छेद में वर्णित है? तो दोस्तों संविधान संशोधन की जो प्रक्रिया है, जैसा कि पिछले वीडियो में हम लोगों ने डिस्कस किया था, किस देश से ली गई है? दक्षिण अफ्रीका से इसको लिया गया है। और ये संविधान के भाग 20 में इसको लिखा गया है। और ये किस अनुच्छेद के अंतर्गत आती है? अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ के अंतर्गत। ऑप्शन नंबर टू इसका राइट आंसर है। आर्टिकल 368 जो है वो संविधान संशोधन की प्रक्रिया से संबंधित है और ये संविधान के भाग 20 में लिखा हुआ है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, मूल अधिकारों की संख्या कितनी है? तो दोस्तों, मूल अधिकारों की संख्या जब संविधान बना था उस टाइम पर मूल अधिकारों की संख्या थी सात, ठीक है। लेकिन मूल अधिकारों की संख्या सात थी और उसमें से एक संपत्ति का अधिकार जो था उसको मूल अधिकारों की संख्या से श्रेणी से हटाकर एक विधिक अधिकार बना दिया गया और उसको संविधान में अनुच्छेद 300 का के अंतर्गत रख दिया गया है दोस्तों। यानी संपत्ति का अधिकार अब मूल अधिकार नहीं रहा, तो टोटल मूल अधिकारों की संख्या वर्तमान में है छह। इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर एक। अगला क्वेश्चन देखते हैं। <clears throat> संविधान में मौलिक कर्तव्य किस समिति की अनुशंसा पर जोड़े गए थे? तो दोस्तों, जैसा कि हम लोगों ने पढ़ा कि मौलिक कर्तव्य जो जोड़े गए हैं वो बयालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा जोड़े गए हैं उन्नीस सौ छिहत्तर में। तो ये किस समिति ने अनुशंसा की थी कि मौलिक कर्तव्य संविधान में जोड़े जाएं? तो दोस्तों, इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर एक, सरदार स्वर्ण सिंह समिति। सरदार स्वर्ण सिंह के अध्यक्षता में एक समिति का गठन किया गया था जिसने ये सजेशन दिया था कि संविधान में मौलिक कर्तव्यों को भी स्थान देना चाहिए। अगला क्वेश्चन देखते हैं। वर्तमान में मौलिक कर्तव्यों की संख्या कितनी है? तो दोस्तों, जब संविधान में मौलिक कर्तव्य जोड़े गए उन्नीस सौ छिहत्तर में, तो जैसा हम लोगों ने पिछले क्वेश्चन में बात की थी कि उस समय दस मौलिक कर्तव्यों को जोड़ा गया था, ठीक है। उसके बाद एक और मौलिक कर्तव्य जोड़ा गया, यानी वर्तमान में अब मौलिक कर्तव्यों की संख्या है ग्यारह। ऑप्शन नंबर दो इसका राइट आंसर है ग्यारह। अगला क्वेश्चन देखते हैं। निम्न में से कौन सा मूल अधिकार है? तो दोस्तों, नीचे हम लोग देखते हैं ऑप्शन कि कौन कौन सा मूल अधिकार है। तो पहला ऑप्शन कह रहा है समता या समानता का अधिकार। जी हाँ दोस्तों, ये मूल अधिकार है। अगला ऑप्शन देखते हैं, स्वतंत्रता का अधिकार। दोस्तों, ये भी एक मूल अधिकार है। अगला ऑप्शन देखते हैं, चेक करते हैं, शोषण के विरुद्ध अधिकार। दोस्तों, ये भी एक मूल अधिकार की श्रेणी में आता है। तो ये तीनों ऑप्शन जो है हमारे वो सही हैं यहाँ पर। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर चार, उपरोक्त सभी। दोस्तों, टोटल छह मूल अधिकार हैं हमारे संविधान में जो वर्णित है मूल अधिकारों की श्रेणी में, वो कौन कौन से हैं? समता या समानता का अधिकार, स्वतंत्रता का अधिकार और शोषण के विरुद्ध अधिकार। इसके अलावा धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार, संस्कृति और शिक्षा संबंधी अधिकार तथा संवैधानिक उपचारों का अधिकार। ये छह मूल अधिकार हैं जो भारतीय संविधान में वर्णित हैं। दोस्तों, ये किस किस आर्टिकल के अंतर्गत आते हैं तो ये भी हम लोग देख लेते हैं यहाँ पर। समता या समानता का अधिकार ये आता है आर्टिकल 14 से लेके 18 के बीच में। दोस्तों, आर्टिकल 14 से लेके 18 के बीच में इस अधिकार के बारे में वर्णन किया गया है या प्रावधान है इसके लिए। स्वतंत्रता का अधिकार जो है दोस्तों वो आता है आर्टिकल 19 से लेके 22 के बीच में दोस्तों, ठीक है।
स्वतंत्रता के अधिकार के संबंध में जो प्रावधान किए गए हैं वो आर्टिकल 19 से लेके 22 के बीच में किए गए हैं। फिर देखते हैं अगला, शोषण के विरुद्ध अधिकार। दोस्तों इसके बारे में आर्टिकल 23 से लेके 24 के बीच में कहा गया है दोस्तों। तेईस आर्ट अनुच्छेद 23 और अनुच्छेद 24 जो हैं वो शोषण के विरुद्ध अधिकार के संबंधी प्रावधान उसमें लिखे हुए हैं। इसके बाद दोस्तों जो धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार है वो अनुच्छेद 25 से लेके 28 के बीच में है। और संस्कृति और शिक्षा संबंधी अधिकार का जो आर्टिकल है वो है अनुच्छेद 29 से लेके 30, यानी अनुच्छेद 29 और अनुच्छेद 30 जो हैं ये इसमें संस्कृति और शिक्षा संबंधी अधिकारों के बारे में प्रावधान किया गया है। दोस्तों सबसे इंपॉर्टेंट मूल अधिकार जो है जिसको संविधान की का हृदय व आत्मा कहा है डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी ने, यानी संवैधानिक उपचारों का अधिकार, जो कि आर्टिकल 32 में उसके लिए प्रावधान किया गया है। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है दोस्तों। इस प्रकार दोस्तों आज के वीडियो में जो महत्वपूर्ण क्वेश्चन डिस्कस किए वो यहीं समाप्त करते हैं। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा हो फ्रेंड्स तो उसको लाइक कीजिएगा, उसको शेयर कीजिएगा। और अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो फ्रेंड्स तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ और महत्वपूर्ण क्वेश्चंस के साथ। Thank you friends.